हाय फ्रेंड्स, Neeta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए व्रत स्पेशल चीला लेकर आए हैं। क्या होता है कि हम साबूदाने की खिचड़ी और वड़ा खाकर बोर हो जाते हैं, तो हमें लगता है कि इस व्रत में कुछ नया क्या बनाया जाए। तो आप ये स्वादिष्ट चीला बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत कम तेल में बनकर तैयार हो जाता है। चलिए इसे देखते हैं कैसे बनाया जाता है। हमने आधा कप सूखा साबूदाना ले लिया है। आधा कप या आधा कटोरी, कोई भी मेज़रमेंट ले सकते हैं। इसे हम ग्राइंड कर लेंगे, दरदरा मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेते हैं। देखिए हमने दरदरा पीस कर तैयार कर लिया है। अब हम इसमें आलू मिलाएँगे। ये मेरे पास में उबला आलू था, एक आलू डालना है। मेज़रमेंट का ज़रूर ध्यान रखिए कि हाँ, आलू ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो एक उबला आलू डाला है, आप चाहे तो कच्चा आलू ग्रेट करके डाल सकते हैं। ये हम मिक्स कर देते हैं। ये क्रश्ड मूंगफली है, इसे हमने मूंगफली दाने को चार टेबल स्पून भून के इसका छिलका हटा के इसे दरदरा पीस लिया है। दो टीस्पून हरा हरी मिर्ची, हरा धनिया आधा कटोरी, एक टीस्पून जीरा और एक टीस्पून हम इसमें सेंधा नमक डाल दिया है। आप चाहे तो सादा नमक डाल सकते हैं अगर व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो। पानी की सहायता से इसका बैटर तैयार कर लेंगे। देखिए हमने इसका बैटर तैयार कर लिया है। हमें दो कप पानी लगा है इसका बैटर तैयार करने में। इसे हम दस मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। इससे क्या होगा कि साबूदाना थोड़ा फूल जाएगा। आप चाहे तो तुरंत भी बना सकते हैं। देखिए पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है साबूदाने ने। आप चाहे तो इसी मटेरियल से आप पैनकेक्स जैसे थोड़े मोटे बना सकते हैं। मैं इसका चीला बनाऊंगी, इसलिए इसमें हम पानी डाल देते हैं और इसका बैटर तैयार कर लेंगे फिर से। देखिए इतना पतला घोल रखना है हमें चीला बनाने के लिए। एक तवा ले लिया है, इसे हमने तेल से ग्रीस कर दिया और इस पे हम ये चीला फैला लेते हैं। पतला नहीं फैलाना है, थोड़ा मोटा ही चीला बनाना है। अगर बहुत पतला फैला लेंगे तो ये निकलने में दिक्कत होगी। इसमें ऑयल डाल देते हैं, ऑयल या घी आप कुछ भी डाल सकते हैं। और ढक्कन कवर करके इसे हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे। मीडियम फ्लेम पे रखना है। देखिए दो मिनट हो गया है, इसे खुला हम आधे मिनट के लिए छोड़ देंगे। तुरंत नहीं निकालना है, खुला छोड़ दीजिए आधे मिनट के लिए। देखिए ये अब हम इसे पलट लेते हैं। देखिए कितना सुंदर कलर आया है। इसे भी हम एक मिनट के लिए सेक लेंगे दूसरे साइड से। दोनों साइड से अच्छी तरह पकना चाहिए।
अब हम इसे प्लेट पे निकाल लेते हैं। इसी तरह हम सारे चीले बनाकर तैयार कर लेंगे। आपने देखा हमने कितने जल्दी चीले बनाकर तैयार कर लिया है। आप इस व्रत में इस चीलों को ज़रूर बनाइए, बहुत स्वादिष्ट बनते हैं। इसे हमने दही के साथ में और हरा धनिया की चटनी के साथ में सर्व किया है। हरे धनिया की चटनी में हमने हरा धनिया, हरी मिर्च, अदरक का थोड़ा टुकड़ा और नींबू का रस के साथ में पीस लिया और इसमें दही ले लिया है कटोरी में। दही के में हमने काली मिर्च पाउडर और सेंधा नमक डाल दिया है, हरे धनिया से गार्निश कर दिया है। इसी तरह आप व्रत में चीला बनाइए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।